हेलो स्टूडेंट, आज अपन इसी में वैल्यूएशन के अंदर अब पढ़ेंगे आज सिंकिंग फंड। सिंकिंग फंड क्या है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हर बार ये तीन नंबर में क्यूएससी सेकंड में पूछा है मेन एग्जाम में हर बार, इसलिए इसको बहुत अच्छे से पढ़ता है। तो सिंकिंग फंड क्या होता है, तो सिंकिंग फंड का मतलब ये होता है कि जैसे कोई भी बिल्डिंग है तो उसको वो दस साल चलेगी या बीस साल चलेगी, दस या बीस साल बाद क्या होगी, उसकी उपयोगिता समाप्त हो जाएगी। उसके बाद क्या होगी, वो गिरना शुरू हो जाएगी। मतलब क्या है, दस या बीस साल उसका क्या हो गया, उपयोगी जीवन काल है। क्या है उसका, उपयोगी जीवन काल है। तो सिंकिंग फंड क्या होता है कि किसी संपत्ति या भवन का जो उपयोगी जीवन काल है वो समाप्त हो जाएगा तो क्या होगा, बिल्डिंग को गिरा के अपने को क्या करना पड़ेगा, दूसरी बिल्डिंग बनानी पड़ेगी। अब दूसरी बिल्डिंग बढ़ानी पड़ेगी तो क्या होगा, अचानक से बहुत ज़्यादा खर्च बढ़ जाएगा। तो अपने को क्या करना रहता है कि ये जो खर्च है बिल्डिंग को दोबारा से बनाने का जो खर्च है, क्या करते हैं, जो बिल्डिंग है अपनी, जो अपन ने प्रेजेंट में जो बिल्डिंग है उसको क्या करते हैं, उससे जो अपने को वार्षिक आय होती है कि अपने को उससे हर सालाना जो अपना इनकम होती है, उस वार्षिक जो आय होती है उससे का कुछ भाग क्या करते हैं अपन हर साल जमा करते जाते हैं। किसके रूप में, सिंकिंग फंड के रूप में। कुछ किस्त किसके रूप में करते जाते हैं अपन, शोधन निधि के रूप में जमा करते जाते हैं। और या दस या बीस साल बाद उसका कितना नब्बे प्रतिशत जो भी अपने को कंस्ट्रक्ट करना है, जो दोबारा से बिल्डिंग बनानी है, उसका जो टोटल कीमत होगी, जो टोटल लागत आएगी, उसका नब्बे प्रतिशत अपन किससे, उसकी वार्षिक आय से थोड़ा-थोड़ा किस्त जमा करके क्या करते हैं, क्या करते हैं अपन, गेन कर लेते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं। तो इसी जो वार्षिक जो किस्त जमा करते हैं, टोटल जो अपने को संपत्ति है अपनी, या जो भी बिल्डिंग है या जो भी भवन है, उसका उपयोगी जीवन काल समाप्त होने पर क्या करते हैं, उसको दोबारा बनाने के लिए क्या करते हैं, उस बिल्डिंग से जो भी अपनी वार्षिक आय होती है, उस बिल्डिंग से अपनी जो भी वार्षिक आय होती है उसका कुछ भाग क्या है अपन किस्त के रूप में या शोधन निधि या सिंकिंग फंड के रूप में हर साल उसका कुछ भाग जमा कर लेते हैं, किसके, उस बिल्डिंग को दोबारा बनाने के लिए। तो इसी को और जो एनुअल जो किस्त होगी या जो वार्षिक किस्त होगी उसी को किस्त को क्या बोलते हैं, सिंकिंग फंड बोलते हैं। उसी को क्या बोलते हैं, सिंकिंग फंड या शोधन निधि कहते हैं। तो शोधन निधि क्या होती है, किसका जो जितना भी पैसा लगेगा उसका क्या है, नब्बे प्रतिशत अपन क्या है सिंकिंग फंड से जमा कर लेते हैं, और बाकी जो दस प्रतिशत है, जो बाकी जो दस प्रतिशत पैसा है वो क्या है, जो बिल्डिंग क्या होगी जब गिराएंगे तो उससे जो मलबा प्राप्त होगा तो उसका जो मलबा का मूल्य कितना बचता है गिराने के बाद, दस प्रतिशत बचता है। तो बाकी दस प्रतिशत क्या है, उसके मलबा का जो मूल्य होगा बिल्डिंग को गिराने के बाद जो मटेरियल होगा उसको बेचने पर, जो मलबा होगा उसको बेचने पर क्या है, दस प्रतिशत पैसा अपन उससे प्राप्त कर लेते हैं। तो नब्बे प्रतिशत किससे जमा करते हैं, सिंकिंग फंड से, और दस प्रतिशत किससे, स्क्रैप वैल्यू से जमा कर लेते हैं। तो इसी को क्या बोलते हैं, सिंकिंग फंड बोलते हैं। तो सिंकिंग फंड सबको समझ आ गया होगा कि किसी भी बिल्डिंग का क्या है उपयोग समाप्त होने पर क्या है उसको गिराकर दोबारा बनाने के लिए उस बिल्डिंग से जो भी वार्षिक आय होती है उसका कुछ पैसा या कुछ रुपए क्या है, किस्त के रूप में अपने को जमा करना रहता है या सिंकिंग फंड के रूप में जमा करते हैं हर साल, जिससे कि अपन उसको दोबारा से बना सके और उसके मालिक पर कोई लोड भी ना आए। तो उसी को क्या बोलते हैं, सिंकिंग फंड बोलते हैं। और ये राशि सिंकिंग फंड उसकी वार्षिक कमाई से नब्बे प्रतिशत भाग अपन सिंकिंग फंड से जमा कर लेते हैं और दस प्रतिशत है उस बिल्डिंग को गिरा गिराने पर जो मलबा प्राप्त होगा उससे दस प्रतिशत राशि है उससे जमा कर लेते हैं। तो टोटल हंड्रेड परसेंट पैसा मिल जाता है अपने को दोबारा से बिल्डिंग बनाने के लिए, और जो ऑनर है या जो ऑनर है या जो मालिक है उस पर कोई लोड नहीं पड़ता है पैसे का, ठीक है। तो इसी को क्या बोलते हैं, सिंकिंग फंड बोलते हैं। अब सिंकिंग फंड को निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो भी तीन नंबर में हम बहुत बार पूछा हुआ है। तो कि सिंकिंग फंड का फॉर्मूला कि सिंकिंग फंड का फॉर्मूला क्या होता है कि जो वार्षिक किस्त है तो वार्षिक किस्त कितना, वार्षिक किस्त या वार्षिक शोधन निधि अपने को की किस्त कितनी जमा करनी पड़ेगी, जो अपनी वार्षिक आय है उससे कितना पैसा अपने को हर साल जमा करना है वो निकालना के लिए वो फॉर्मूला है। उसको किससे आई से डिनोट करते हैं कि वार्षिक जो शोधन निधि की किस्त होगी कि जो हर साल है कितना जो टोटल आय हो रही है उसका में से कितना प्रतिशत अपने को सिंकिंग फंड के रूप में जमा करता है, तो उसको निकालने की जो फॉर्मूला होता है उसे क्या बोलते हैं, वार्षिक शोधन निधि की किस्त। ऐसे आई से डिनोट करते हैं, इसका फॉर्मूला होता है S I upon one plus I की पावर एन माइनस वन। तो एस क्या है कि अपने को टोटल जब बिल्डिंग गिरेगी तो अपने को टोटल कितना नब्बे प्रतिशत पैसा जमा करना है, तो टोटल जैसे कि नौ लाख रुपए या दस लाख रुपए जमा करना है तो वो दस लाख रुपए क्या हो जाएगा उसका कुल टोटल सिंकिंग फंड हो जाएगी। अपने को दस साल बाद अपने को नौ लाख रुपए इकट्ठा करना है या दस लाख रुपए इकट्ठा करना है, तो नौ या दस लाख क्या है वो क्या है अपना टोटल सिंकिंग फंड है। उसे किससे नोट करते हैं, एस से। आई क्या है, ब्याज की दर है कि टोटल कितना ब्याज लग रहा है उस, जैसे कि अपन ने पैसा जमा किया तो उस पर कुछ ना कुछ अपने को ब्याज भी बैंक में जमा करेंगे तो उस पर तो जो ब्याज मिलेगा उसको क्या बोलते हैं, ब्याज की दर। और एन क्या है कि कितने वर्षों में अपने को ये जमा करना है कि दस लाख रुपये को दस साल में जमा करना है, तो ये एन क्या है, वर्षों की संख्या है, ठीक है। तो सिंकिंग फंड का फॉर्मूला आई पता हो गया, एस भी पता है, स्मॉल आई ब्याज की दर है, एस क्या है कुल टोटल सिंकिंग फंड है, और कैपिटल I क्या है, एनुअल सिंकिंग फंड। एनुअल मतलब वार्षिक शोधन निधि की मतलब हर साल कितना किस्त जमा करनी है, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया होगा क्या होता है सिंकिंग फंड, ठीक है। अब पढ़ते हैं अपन कैपिटलाइज्ड वैल्यू। कैपिटलाइज्ड वैल्यू या पूंजीकृत मूल्य क्या होता है। पूंजीकृत मूल्य क्या है कि किसी भी संपत्ति या प्रॉपर्टी का वह धनराशि है या वह पैसा है जो क्या करता है उस पर अधिकतम वार्षिक ब्याज, उसकी जो अधिकतम वार्षिक ब्याज है उसकी शुद्ध आय के बराबर हो जाए। तो किसी संपत्ति का मूल्य की वह पैसा जो क्या हो संपत्ति से प्राप्त वह पैसा होता है, जो क्या होता है उसका जो अधिकतम वार्षिक ब्याज है वो शुद्ध आय के बराबर हो जाए। मतलब अपने को जो उस पैसे से जो कमाई होगी, उस प्रॉपर्टी से जो कमाई होगी, उससे जो पैसा मिलेगा, उसका जो ब्याज है उसकी शुद्ध आय के बराबर हो, मतलब उसमें खर्च बिल्कुल ना हो और पूरा पैसा अपने को प्रॉफिट में आ जाए, तो उसी को क्या बोलते हैं, कैपिटलाइज्ड वैल्यू। कैपिटलाइज्ड वैल्यू का मतलब क्या है कि अपने को पैसा एक भी खर्च नहीं करना है और पैसा अपने को पूरा किसके रूप में बच जाए, अपने को शुद्ध आय के रूप में बच जाए, तो उसी को क्या बोलते हैं, कैपिटलाइज्ड वैल्यू बोलते हैं, ठीक है। अब है डिप्रिसिएशन कॉस्ट या मूल्यह्रास। डिप्रिसिएशन कॉस्ट या मूल्यह्रास क्या होता है कि संपत्ति या भवन के निरंतर मतलब डेली यूज़ होने से क्या होता है, उसमें के प्रयोग से क्या होगा, उसमें घिसाव, क्षरण या टूट फूट होने से क्या होता है, धीरे धीरे उसके कॉस्ट क्या हो जाती है, कम होने लगती है, तो उसी को क्या बोलते हैं, उसकी डिप्रिसिएशन कॉस्ट। ये भी मोस्ट आईएमपी है, हर बार होता है। डिप्रिसिएशन कॉस्ट क्या होती है, डिप्रिसिएशन कॉस्ट क्या होती है कि बिल्डिंग के लगातार उपयोग होने से या प्रॉपर्टी के लगातार उपयोग होने से क्या होती है, उसके हिसाब से, उसके टूट फूट से जो भी उसके क्या होते हैं, उसके मूल्य में कमी आ जाती है, उस बिल्डिंग के मूल्य में जो कमी आती है उसी को क्या बोलते हैं, डिप्रिसिएशन कॉस्ट है। मतलब बिल्डिंग के लगातार यूज़ होने से क्या होता है, उसके उसकी वर्तमान जो है कीमत में जो कमी आती है, उस बिल्डिंग की कीमत में जो कमी आती है उसी को क्या बोलते हैं, मूल्यह्रास बोलते हैं। तो मूल्यह्रास क्या होता है कि बिल्डिंग को लगातार उपयोग होने से उसके मूल्य में जो कमी आएगी उसे ही क्या बोलोगे, मूल्यह्रास बोलोगे। और ये भी मोस्ट आईएमपी है, ऑब्सोलेसेंस या लुप्त प्रायता। ऑब्सोलेसेंस या लुप्त प्रायता क्या होता है कि जैसे कि अपनी बिल्डिंग दस साल पहले बनी है, तो दस साल पहले का ज़माना और था, अब दस साल बाद क्या है कि उसकी डिज़ाइन, वहाँ के रहन सहन में फ़र्क आ गया, उसके कंस्ट्रक्शन में फ़र्क आ गया, तो ये सब क्या है कि के कारण क्या होगी, उसकी कीमत में जो गिरावट आएगी, उसकी कीमत में जो कमी आएगी कि उसकी डिज़ाइन के कारण, उसके संरचना के कारण, उसकी बनावट के कारण क्या है जो कीमत में कमी आ गई। कि बोलते हैं ना कि पुराने ज़माने की बिल्डिंग है और नए ज़माने में बढ़िया जो डेकोरेटेड बिल्डिंग होगी उसकी कीमत ज़्यादा होगी। अब ये क्या है, जैसे समय बढ़ने के साथ साथ उसके डिज़ाइन, उसके उसकी संरचना या बनावट के कारण क्या होती है, जो बिल्डिंग की कीमत में कमी आती है या भवन की कीमत में या संपत्ति की कीमत में जो कमी आती है उसे ही लुप्त प्रायता या ऑब्सोलेसेंस कहते हैं। क्या बोलते हैं, लुप्त प्रायता। ऑब्सोलेसेंस क्या होता है कि बिल्डिंग के आधुनिक संरचना या धीरे धीरे समय के साथ क्या होती है, उसके बनावट डिज़ाइन के कारण उसकी कीमत में जो कमी आती है उसी को क्या बोलते हैं, लुप्त प्रायता बोलते हैं, ठीक है। तो अगला क्या है, स्क्रैप वैल्यू। स्क्रैप वैल्यू क्या होती है कि किसी भवन या संपत्ति या किसी बिल्डिंग को गिराने के बाद मलबे से जो मूल्य मिलता है उसी को क्या बोलते हैं, स्क्रैप वैल्यू। स्क्रैप वैल्यू क्या होती है, ये दोनों में बहुत कन्फ्यूजन होता है, स्क्रैप वैल्यू और सॉल्वेज। स्क्रैप वैल्यू हमेशा क्या होती है कि बिल्डिंग को गिराने के बाद जो मलबा से जो पैसा मिलता है, जो मलबा का जो मूल्य होता है उसी को क्या बोलते हैं? स्क्रैप वैल्यू। और सॉल्वेज वैल्यू क्या होती है कि बिल्डिंग की उपयोगिता समाप्त होने पर बिल्डिंग को गरा गिराएँगे नहीं, उस बिल्डिंग को जो स्ट्रक्चर खड़ा हुआ रहेगा पर उसका उपयोग जीवन उपयोगी काल समाप्त हो गया, वो गिरने की कगार पर है, उसको गिराए बगैर उसका जो मूल्य होगा उसे क्या बोलते हैं? कबाड़ मूल्य, साल्वेज वैल्यू होती है। तो भवन के उपयोगिता काल की समाप्ति पर भवन को गिराए बिना, गिराने पर जो मलबा मिलेगा उसे क्या बोलोगे? स्क्रैप वैल्यू। और बगैर गिराए जो उसकी बिल्डिंग की कीमत होगी उसे क्या बोलते हैं? साल्वेज वैल्यू बोलते हैं। तो ये समझ आ गया होगा कि स्क्रैप वैल्यू क्या होती है, साल्वेज। ये भी मोस्ट आईएमपी पर डेफिनेशन है। कौन कौन सी? सिंकिंग फंड हो गया, डिप्रिसिएशन कॉस्ट, ऑब्सोलेसेंस, स्क्रैप वैल्यू और साल, साल्वेज वैल्यू। ये मोस्ट आईएमपी डेफिनेशन है, इनको तो याद करना ही है, रट लेना, ठीक है। तो भवन के उपयोगिता काल की समाप्ति पर भवन को गिराए बिना जो संपत्ति का मूल्य होगा उसे साल्वेज वैल्यू, और गिराने के बाद जो मलबे का मूल्य होगा उसे स्क्रैप वैल्यू कहते हैं। अब एयर परचेस क्या होता है कि या वर्षाधार किसे बोलते हैं? तो एयर परचेस क्या होता है कि किसी भी निश्चित ब्याज की दर पर, क्योंकि अपन ने जो भी ब्याज की दर है उस पर अपने को हर साल क्या है एक रुपये ज़्यादा कमाना है। जैसे कि मैंने मेरे ब्याज की दर से मुझे कितना मिल रहा है, दो सौ रुपये, हर महीने दो सौ रुपये मिल रहा है। अगर मुझे दो सौ एक रुपये कमाना है तो उसके लिए मुझे मूलधन और कितना बढ़ाना पड़ेगा, मतलब एक रुपये किसी ब्याज पर की दर पर क्या है एक रुपये बढ़ाने के लिए, एक रुपये कमाने के लिए, सालाना एक रुपये कमाने के लिए मुझे टोटल कितना व्यय करना होगा या कितनी राशि या कितनी पूंजी लगानी पड़ेगी कि मुझे एक रुपये ज़्यादा हर साल वार्षिक ब्याज मिले। तो उससे क्या बोलते हैं, उस पैसे को जो पूंजी लगानी होती है उसी को क्या बोलते हैं, वर्षाधार या एयर परचेस बोलते हैं। इसका फॉर्मूला होता है वर्षाधार बराबर हंड्रेड अपॉन आई, आई क्या है, ब्याज की दर है। तो एयर परचेस क्या हो गया, सौ बटा आई या सौ बटा ब्याज की दर। तो एयर परचेस क्या हो गया कि किसी भी निश्चित ब्याज की दर पर एक रुपये सालाना कमाने के लिए अपने को जितना भी खर्च करना पड़ेगा उसे क्या बोलते हैं, एयर परचेस या वर्षाधार। तो एयर परचेस समझ आ गया होगा। साल्वेज वैल्यू क्या होती है कि जीवन की बिल्डिंग को गिराए बगैर जो मूल्य मिलेगा उससे क्या बोलेंगे, साल्वेज वैल्यू। बिल्डिंग को गिराने के बाद जो मलबे का मूल्य मिलेगा उससे क्या बोलोगे, स्क्रैप वैल्यू। ऑब्सोलेसेंस क्या होता है कि आधुनिक युग में नई नई डेवलप होने के बाद नई नई जीवन शैली, नए नए संरचना के कारण, डिज़ाइन बनावट के कारण क्या होती है कि पुराने ज़माने और नए ज़माने में जो फ़र्क आ जाता है उसके कारण क्या होती है, बिल्डिंग की जो कीमत गिर जाती है उसी को क्या बोलते हैं, लुप्त प्रायता। डिप्रिसिएशन क्या कॉस्ट क्या होती है कि बिल्डिंग के लगातार उपयोग होने से, उसके घिसाव से, उसके में टूट फूट होने से जो बिल्डिंग की कीमत में कमी आती है उसे क्या बोलते हैं, डिप्रिसिएशन कॉस्ट बोलते हैं। और कैपिटलाइज्ड मूल्य क्या होती है कि किसी संपत्ति की वह राशि जिस पर क्या होता है उसका जो वार्षिक जो ब्याज है और वो और जो नेट एनुअल इनकम है अगर वो दोनों बराबर हो जाए, कि किसी संपत्ति की वह राशि जिस पर क्या हो कि उसका जो वार्षिक ब्याज की दर है और जो उसकी शुद्ध आय है दोनों बराबर हो जाए तो उसे क्या बोलते हैं, कैपिटलाइज्ड वैल्यू बोलते हैं। तो सिंकिंग फंड क्या होता है कि किसी भी बिल्डिंग के गिरने के बाद, किसी बिल्डिंग को गिराने के बाद उस को उसको बनाने के लिए तो उस बिल्डिंग से जो पैसा आता है उसको हर साल कितना जमा करना पड़ेगा, तो इसी को क्या है, उसको हर साल जमा करते हैं उसको दोबारा से बनाने के लिए, तो उसे क्या बोलते हैं, सिंकिंग फंड बोलते हैं। तो ठीक है, आज के लिए इतना, thank you.